Underwear. रामदास छोटे कद का आदमी था, स्वभाव से नरम। रास्ते में कोई परिचित मिल जाता तो नम्रतापूर्वक हाथ जोड़कर पहले तो नमस्कार करता और फिर हालचाल पूछता। उस वक्त उसके चेहरे पर एक अजीब सी मिठास झिलमिला उठती। परिचित व्यक्ति के दूर होते ही वह मिठास भी दूर हो जाती। वैसे देखा जाए तो रामदास का स्वभाव गंभीर था। खासकर एकांत में वह अपने में खो जाता, फिर गंभीरता से सोचता। सोचने के लिए कोई विषय न मिलने पर वह क्या सोचा जाए इस विषय पर सोचता। उसके विचार भी फैंटेस्टिक होते थे। उसकी कल्पना जमीन से छलांग लगाती तो सीधी चंद्रमा पर जा बैठती और चंद्रमा पर से कलाबाजियां दिखाती सीधे मंगल ग्रह पर दिखाई देती। रामदास शर्ट पैंट के साथ मोटे फ्रेम का चश्मा भी पहनता था। वह उसे पढ़ने के के काम में नहीं लाता था। कभी भी कोई किताब पढ़ने के लिए लेता तो चश्मा उतारकर तपाई पर रख देता। उसकी कल्पना कुलांचे भरती चश्मे के साथ आंखों में उतारकर तपाई पर रखी जा सके तो फिर चश्मे के साथ उसकी आंखें उतर गई हो, ऐसे वह तपाई पर मोटे फ्रेम को देखता रहता। पत्नी पूछती, क्या देख रहे हैं आप? वह चौंक कर पत्नी की ओर देखता और किताब में मुंह छिपा लेता। पल भर उसके मन में सवाल उठता, क्या उसके विचारों को पत्नी पढ़ सकती है? कभी उसे शक होता, शायद पत्नी उसके विचार पढ़ती होगी। लेकिन यकीन करने के लिए एक दिन उसने मन ही मन पत्नी से किया, हे प्रिय, मेरे मन की आवाज़ आप सुन सकती हो तो बताइए, औरत जात के बारे में मैं तभी क्या सोच अभी क्या सोच रहा हूँ। प्रश्न पर वह पत्नी से मुताफिक हुआ और बेवकूफ़ की तरह एक टक देखता रहा। पत्नी झुलझुलाकर बोली, हे भगवान, ऐसे मूढ़ी पतियों को पैदा करना था तो हम जैसी पत्नियों को जन्म क्यों दिया? और रामदास नाखून चबाते हुए फिर चौंका। हकीकत में वह सोच रहा था कि दुनिया में औरतों औरतें ना होती तो क्या होता। उसके सवाल और पत्नी के जवाब में काफ़ी समानता थी। उसे लगा उसकी विचार तरंगों तरंगे उसके आसपास के लोगों को छू सकती हैं और वे लोग अपनी प्रतिक्रिया भी दर्शाते हैं। रामदास सावधान हो गया। सोचने के लिए वह अब वक्त ढूंढने लगा, एकांत ढूंढने लगा। कभी वह बगीचे में जाकर गोशा खोजता तो कभी समुद्र तट पर जा बैठता।
कभी वह देर रात को मकान के नीचे वाले चबूतरे पर पालथी मारकर सोचने बैठता तो कभी तड़के उठकर किसी मैदान में चला जाता। एक रात वह सुनसान सड़क पर टहल रहा था और उसे एक बेमिसाल टोटका सूझा। भगवान के अद्भुत सृजन इंसान में उसे एक खोट दिखाई दी थी, बल्कि भूल। उसके तर्क के मुताबिक इंसान के चेहरे पर दो आँखों की बजाय केवल एक ही आँख काफ़ी थी और वह भी माथों माथे के बीचों बीच। वह एक आँख से दो आँखों का काम सरलता से कर सकती थी। फिर भी पल भर के लिए हम ये मान लें कि भगवान की इच्छा इंसानों को दो आँखें भेंट देने की है तो दूसरी आँख के लिए कोई नई सुयोग्य जगह ढूंढी जा सकती थी, जैसे कि दाहिने हाथ की हथेली। अगर हथेली के बीच में एक आँख हो तो हम हथेली को चाहे जिस ओर घुमाकर चाहे जो मंजर देख सकते हैं। इस बारे में उसने घंटों चिंतन मनन किया। मसलन वह पूर्व की ओर मुँह करके बैठा तो माथे के बीच की एक आँख सामने दिखती होगी और हथेली पीठ पीछे रखी हो तो अपनी पीठ वाला सारा मंजर देख सकता है। वह अद्भुत विचार उसे पत्नी के मायके जाने के तीसरे रोज और रात के दो बजकर पंद्रह मिनट पर सूझा था और उस समय वह कोई, वहाँ कोई मौजूद न था। यदि होता तो वह रामदास को खुश होकर पागल की तरह नाचते देख ज़रूर अचंभे में पड़ जाती। और किसी की मौजूदगी का एहसास होने पर रामदास उससे कहता, क्षमा करें महाशय, मनोभाव की अभिव्यक्ति में थोड़ी सी ज्यादती हो गई। जिस रात रामदास को हथेली में आँख वाला विचार आया, उसके दूसरे ही दिन से वह अपनी हथेली में सचमुच एक आँख निकल आई हो, ऐसे वह हथेली को पीठ पीछे लेकर न दिखने वाले दृश्यों को देखने की कोशिश करने लगा। कभी वह हथेली माथे पर रख पूरा आकाश नई आँख में समा लेने के सपने देखता तो कभी हथेली मनचाही स्थिति में स्थिर करके खुद भी स्थिर हो जाता। अलबत्ता उससे, उसमें उसे निराशा ही मिलती। फिर भी वह मायूस न होता, उसे दुख भी न होता। वजह ये खेल उसे भा गया था। हथेली में भले आँख न हो, उसकी कल्पना में एक आँख ज़रूर थी और वे आँख सब कुछ देख सकती थी। शायद इसीलिए राह चलते वह चुपचाप हथेली की स्थिति बदला करता।
पूरी तरह सावधानी बरतता कि किसी को ध्यान किसी का ध्यान उसकी ओर आकर्षित न हो। वह पागल है, ऐसा किसी को शक न हो। मकान में मकान के किराएदारों को तो कतई नहीं। रामदास भुलेश्वर के जिस मकान में रहता था उसके दस किराएदारों के बीच एक संडास कॉमन था। भोर होते ही वह लाइन लगने की वहाँ लाइन लगने की शुरुआत हो जाती। रोक की रोज की तरह आज भी रामदास डालडा का डिब्बा लेकर लैट्रिन के पास आया तो वह बंद था। डिब्बा नीचे रख बंद दरवाजे को वह देखता रहा। दरवाजे के ऊपर के हिस्से की ओर एक पट्टी से सड़कर टूट जाने की वजह से लैट्रिन में बैठे आदमी के खड़े होते ही उसका माथा देखा जा सकता था। रामदास को सहज ही लैट्रिन के भीतर झांकने की इच्छा हुई। उसने हथेली टूटी पट्टी वाले हिस्से पर रखकर धीरे से अंदर सिरका दी। वह उसे हैरत हुई। संडास में बैठी एक औरत की साफ तस्वीर उसने अपने दिमाग के पर्दे पर देखी। उसकी खुशी की सीमा न रही, लेकिन इस बार अपने मनोभाव की अभिव्यक्ति में उसने ज्यादती न की। वह केवल मूछों में मुस्कुराकर रह गया। दूसरे दिन फिर उसने संडास के बाहर खड़े होकर प्रयोग किया और अपनी सफलता पर विश्वास होने पर नए नए प्रयोग करने के लिए उसका दिल बेचैन हो उठा। दस की टंकार पर तैयार ऑफिस जाते समय रास्ते में पोस्ट बॉक्स दिखाई दिया। वह थोड़ा रुका। पोस्ट बॉक्स में उसने अपनी हथेली सरकाई और अंदर पड़ी चिट्ठियों को उसकी अदृश्य आँखों ने देख लिया। इतना ही नहीं, पोस्ट ऑफिस में पड़े चिट्ठियों के ढेर पर दो मासिक पत्रिकाएँ थीं, यह भी उसने नोट किया। थोड़ी दूर जाने पर उसकी नज़र सड़क छाप पर एक खेल पर पड़ी। गैस लाइट के खंभे के सहारे एक आदमी हाथ में झोला लिए खड़ा था। उसके झोले में एक से सौ तक की संख्या वाली पर्चियाँ थीं। सिर्फ पच्चीस पैसे देकर झोले में से एक नंबर की पर्ची निकालने वालों को इनाम में एक ट्रांजिस्टर मिल सकता था।
रामदास के लिए इनाम जीतना और चुटकी बजाना दोनों एक ही बात थी। तुरंत उसने पच्चीस पैसे का एक सिक्का देकर हाथ झोली में डाला और हथेली खोल दी। हथेली की पहली नज़र से उसने ऊपर की कई पर्चियाँ देख डाली। एक नंबर की पर्ची नज़र न आने पर उसने पर्चियों के ढेर को उथल पुथल कर एक पर्ची दो उंगलियों के बीच फंसा बाहर खींच ली। फिर नंबर देख सामने खड़े हुए आदमी को पर्ची देते हुए कहा, भाई, भगवान की इच्छा है कि ट्रांजिस्टर मुझे तोहफे में मिले। ये पहला नंबर देखने के बाद आप भी यही चाहोगे, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ। ऑफिस पहुंचकर ट्रांजिस्टर पर क्रिकेट की कमेटी कमेंट्री सुनते हुए रामदास को अचानक ख्याल आया, उसके दाहिने हाथ की हथेली कीमती है और उसका बीमा करवाना चाहिए। उसी दिन लंच आवर के बाद वह एलआईसी के दफ्तर में चल दिया और स्वागत कक्ष में बैठी लड़की से इस बारे में पूछताछ की। रिसेप्शनिस्ट ने बीमा एजेंट श्रीमती बैंकर के केबिन की ओर उंगली की। रामदास उस केबिन में गया तो श्रीमती बैंकर ने सफ़ेद साड़ी में मुस्कुराकर उसका स्वागत किया। रामदास ने सामने की कुर्सी पर बैठते हुए अपनी बेजोड़ हथेली के बारे में थोड़ी जानकारी देकर उसका बीमा करवाने की बात कही। श्रीमती बैंकर मुस्कुराई। रामदास की बात में उसे रस जगा था, सो पूछा, इसका क्या सबूत है कि आपकी हथेली देख सकती है? बहन, रामदास ने विनम्र होकर बताया, आपको सचमुच आजमाइश करनी हो तो आप मेरे पास खड़ी हो जाएँ। मैं आपके आपकी साड़ी के नीचे हाथ सरकाकर बता दूँगा कि आपके underwear का रंग कैसा है। श्रीमती बैंकर को जैसे बिजली का झटका लगा हो, आँखें सुर्ख हो गई। दूसरे पल उन्होंने टेबल पर पड़ी घंटी बजाई। तीसरे पल चपड़ासी अंदर आ घुसा। श्रीमती बैंकर ने उसे इशारे से ही समझा दिया, इस नामाकुल को धक्के मारकर बाहर फेंक दो। रामदास ने दोनों हाथ जोड़कर अर्ज किया, कोई गलती हो तो क्षमा करना बहन, लेकिन आप खुद ही चाहती थी कि उसका जुमला पूरा हो इससे पहले चपरासी ने उसे गले से पकड़कर फुटपाथ पर धकेल दिया। रामदास को घोर अपमान होने के बाद भी उसका जरा भी असर उसके चेहरे पर दिखाई नहीं दे रहा था, बल्कि उसका चेहरा खिल उठा था। साड़ी के नीचे हाथ सरकाने का मजाक अफलातून था। अपने दफ्तर की ओर जाते हुए वह सोच रहा था, उसने कहीं सुना था आजकल की लड़कियाँ Underwear नहीं पहनती थी, साड़ी पहनती थी, मैक्सी पहनती थी, लेकिन अंदर कुछ नहीं पहनती थी। क्या ये सच था? ये रहस्य जानना रामदास के लिए जरूरी था। उसकी आंखें जहाँ जहाँ भटकने लगी। उसने देखा तो सामने से मिनी फ्राक वाली एक एयर होस्टेस आ रही थी। उस एयर होस्टेस को रोककर उसकी फ्राक के नीचे सिर्फ पल भर के लिए हथेली सरकानी थी, लेकिन ऐसा करने के लिए थोड़े साहस की जरूरत थी और रामदास साहसी जीव न था। एयर होस्टेस को फटाफट कदम बढ़ाकर जाते हुए वह देखता रहा। वह अपने दफ्तर आया तब उसका ट्रांजिस्टर बगल में बैठने वाली टाइपिस्ट लड़की अपनी मेज पर रखकर गीतों का कार्यक्रम सुन रही थी। रामदास पर नजर पड़ते ही उसने ट्रांजिस्टर बंद कर लौटा दिया। रामदास ने उसे निम्रता से thank you कहकर जोड़ा, बहन, ये ट्रांजिस्टर मुझे बिल्कुल मुफ्त में मिला है। आप चाहो तो यह आपका हो सकता है। वह कैसे? टाइपिस्ट लड़की तुरंत बोली। रामदास ने जवाब न दिया। वह अपने काम में व्यस्त हो गया। शाम तक वह फाइलों पर निशान लगाकर बाएं ओर बैठे सहायक को पास करता रहा। शाम छह की टंकार पर काम बंद कर उसने दाहिनी ओर बैठी टाइपिस्ट लड़की की ओर देखा। लड़की उसकी ओर देख मुस्कुराई। दोनों साथ ही नीचे उतरकर नुक्कड़ के एक होटल में गए और फैमिली रूम में बैठे। देखो बहन, रामदास ने कॉफी का घूंट भरते हुए शुरुआत की, मुझे एक छोटा सा प्रयोग करना है। आपकी किस्मत अच्छी होगी तो ट्रांजिस्टर आप जीत जाओगी। लेकिन मुझे करना क्या है? टाइपिस्ट लड़की बोल उठी। कॉफी का कप अधूरा छोड़कर रामदास ने उसके खड़े होने उससे खड़े होने की विनती की। वह तुरंत खड़ी हो गई। रामदास घुटनों के बल बैठ गया और अपनी हथेली सीधी कर लड़की के दो पैरों के बीच फर्श पर रख दी। लड़की को समझ कुछ भी न आया। वह रामदास को एकाग्र माथे और आश्चर्य से देखती रही। थोड़ी देर बाद रामदास के चेहरे पर मुस्कान फैली।
उसने नजरें उठाकर लड़की से कहा, अब ध्यान से सुनना बहन, मैं जो कुछ कहूँगा उसमें जरा भी भूल होगी तो ट्रांजिस्टर आपका। सच बताना, आपने नीचे नीले रंग की Underwear पहनी है ना? लड़की ने आंखें झपकाई। रामदास मन ही मन खुश हो गया। कह रहा कह रहा था, बहन मैं जादूगर नहीं, फिर भी मैं कहूँगा कि आपके Underwear में दो छेक भी हैं। अब आप साबित कर दें कि मैं गलत हूँ और ट्रांजिस्टर आपका। लड़की ने फ्राक हाथ में लेकर गले तक उठा दी। रामदास फटी फटी आंखों से देखता रहा। लड़की ने फ्राक के अंदर कुछ भी नहीं पहना था। Thank you. Please like, share and subscribe.